bermuda triangle के बारे में आपने तो सुना ही होगा, जहां मिस्टीरियस तरीके से जहाज गायब हो जाते हैं और इसके मिस्ट्री को आज तक कोई भी सुलझा नहीं पाया है। एक ऐसी ही मिस्टीरियस जगह रूस में भी है, जो साइंटिस्ट के लिए एक अबूझ पहेली बनी हुई है। हालांकि इसकी कहानी बरमूडा ट्रायंगल से थोड़ा अलग है, लेकिन नाम बिल्कुल मिलता जुलता है। यह जगह m triangle के नाम से मशहूर है। मशहूर क्यों है, आइए जानते हैं। m triangle रूस के पर्म शहर में है। राजधानी मॉस्को से करीब 600 मील ईस्ट की ओर उराल माउंटेन के पास मोलियोवका गांव में है। असल में m triangle का मतलब molyobka triangle है। यह रूस के सबसे मिस्टीरियस इलाकों में से एक है। एक समय था जब ये इलाका वहाँ के स्थानीय मानसी लोगों के लिए पवित्र माना जाता था, लेकिन अब ये जगह मिस्टीरियस हो गई है। इस मिस्टीरियस जगह को पर्म क्षेत्र का m triangle या पर्म कॉन्ट्रेस्टेड जोन भी कहा जाता है, जो 70 वर्ग मील में फैली हुई है। 1980 में ये इलाका तब डिबेट में आया था जब यहाँ मिस्टीरियस आवाजें सुनाई देने लगी। ये आवाज अचानक ही सुनाई देने लगती हैं। कहते हैं रिसर्चर्स ने यहाँ ट्रैफिक की शोर यानी आती जाती गाड़ियों की आवाजें रिकॉर्ड की है। ऐसा लगता है जैसे कोई तेज रफ्तार गाड़ी बगल से गुजरी हो। जबकि हैरानी की बात तो ये है कि यहाँ से सबसे नजदीक सड़क करीब 40 किलोमीटर दूर है। यह अब तक मिस्ट्री ही बना हुआ है कि गाड़ी की आवाजें आखिर कहाँ से आई। जैसे इंसान की डेली लाइफ में सामान्य घटनाएं होती हैं, ठीक वैसे ही m triangle में असामान्य घटनाएं घटती हैं। जैसे बादलों के बीच से अर्थ पर प्रकाश की एक किरण आती हुई प्रतीत होती है। घने जंगलों में अचानक से बियर्ड सी ट्रांसपेरेंट चीजें दिखने लगती हैं और आसमान में अजीब से सिंबल दिखाई देने लगते हैं। इसके अलावा यहाँ पर कई बार फ्लाइंग सॉसर के भी देखे जाने का दावा किया गया है। इस मिस्टीरियस जगह के बारे में ये भी कहा जाता है कि अगर कोई फीबल माइंडेड इंसान यहाँ कुछ दिन गुजार ले तो वो भी फायर ब्रांड और चालाक बन जाता है। इस वियर्ड सी जगह पर आने पर ऐसा एहसास होता है जैसे यहाँ जरूर कोई मिराकुलस पावर है। यहाँ अर्थ से दूर किसी दूसरी दुनिया में आने जैसा प्रतीत होता है। कहते हैं कि पर्म जोन में आने वाला गंभीर रूप से बीमार आदमी भी अपने आप ठीक हो जाता है। और m triangle के बारे में सबसे हैरान कर देने वाली बात यह है कि यहाँ कई कंपनियों के मोबाइल नेटवर्क मौजूद है, लेकिन इसके बावजूद यहाँ कोई फोन काम नहीं करता है। हालांकि यहाँ एक मिस्टीरियस मिट्टी का टीला भी है, जिस पर चढ़ गए तो आप दुनिया के किसी भी कोने में फोन कॉल लगा सकते हैं, लेकिन जैसे ही टीले से नीचे उतरेंगे तो कॉल अपने आप कट जाती है। इस मिस्टीरियस टीले को कॉल बॉक्स कहा जाता है। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा नीचे सब्सक्राइब का बटन दबाएं ऐसा और भी वीडियो देखने के लिए।